Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, यहाँ पे सबसे पहले मैं कड़ी पत्ता ले रही हूँ, मेथी दाना ले रही हूँ, मटर ले रही हूँ, रेड ऑनियन ले रही हूँ एंड कोकोनट ऑयल ले रही हूँ। ये सारे इंग्रेडिएंट्स से मैं आज आपके साथ ग्रीन ऑयल बनाने वाली हूँ। सो गाइस, यदि आपको गंजेपन की प्रॉब्लम है तो आपके लिए ये 100% इफ़ेक्टिव ऑयल होने वाला है। ओके सो गाइस, मैंने सबसे पहले एक कढ़ाई में कोकोनट ऑयल को मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एंड मैंने गैस की फ्लेम बहुत ही स्लो रखी हुई है guys, as you can see. And यहाँ पे मैं बहुत ही वन टाइम यूज़ के लिए ही ऑयल बना रही हूँ गाइस, क्योंकि मैंने पहले से ही बहुत सारा ऑयल बना के रख लिया है मेरे एंड मेरे फैमिली के लिए। मैं हर संडे ये ऑयल को अप्लाई करती हूँ। एंड आज मैं आपके साथ रिव्यू देने के लिए ही मैं बहुत ही छोटा one time one time use के लिए ऑयल बना रही हूँ। एंड यहाँ पे मैंने मेथी दाना लिया है guys, as you can see. हमारे हेयर को सिल्क एंड शाइनी बनाता है मेथी दाना। एंड यहाँ पे मैंने कड़ी पत्ता लिया है, ये प्रोटीन से भरपूर होता है, हमारे हेयर के लिए बहुत ही बेनिफिट बेनिफिशियल है गाइस। एंड यहाँ पे मैं रेड ऑनियन को कद्दूकस करके ले रही हूँ गाइस। एंड रेड ऑनियन हमारे हेयर के लिए बहुत ही बहुत ही अच्छी होती है गाइस। एंड आप देख आ, देख सकते हो यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैंने मटर को क्रॉस करके मटर एंड इसके छिलकों को ले लिया है गाइस। एंड यदि आपको गंजेपन की प्रॉब्लम है तो मटर आपके लिए बहुत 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 ही अच्छा हेयर में अप्लाई करने के लिए हेयर प्रोडक्ट है, लेकिन आप उसे डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते, इसलिए मैं इससे आपको हेयर ऑयल बनाना सिखा रही हूँ गाइस। एंड ऑनियन एंड मटर बहुत ही अच्छे होते हैं हेयर के लिए। एंड यहाँ पे मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ गाइस। ये हमारे हेयर के हेयर को थिक बनाने के लिए, हेयर ग्रोथ को लाने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सो गाइस, आप देख सकते हो मैं अच्छी तरह सो फ्लेम में इसे अच्छी तरह ऑयल को होने दूंगी। एंड यहाँ पे मैंने छन्नी से छान लिया है। एंड आप देख सकते हो मेरा ग्रीन ऑयल तैयार है गाइस। सो, ये ऑनियन एंड ऑलिव ऑयल की वजह से ये थिक हुआ है, लेकिन जो गंजे है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, इन लोगों के लिए ये बेस्ट वाला ग्रीन ऑयल है गाइस, ट्रस्ट मी। एंड uh, कोई भी ऑयल हो, हमें थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही नौ सेका गरम करके ही हेयर में अच्छी तरह मसाज करनी होती है गाइस, जिससे बहुत ही अच्छा होता है। एंड थोड़ा सा मेरा ऑयल गरम था, इसलिए मैंने यहाँ पे स्टील के बर्तन में निकाला है।
एंड अच्छी तरह मेरे स्कैल्प में हेयर पे मैं मसाज कर लूँगी गाइस। एंड यहाँ पे मैं बहुत ही स्लोली मसाज कर रही हूँ, लेकिन आपको लग रहा होगा कि मैं फास्ट कर रही हूँ, लेकिन नहीं गाइस, मैंने वीडियो थोड़ा फास्ट किया है इसलिए ओके। एंड अच्छी तरह मेरे हैंड फिंगर पे लेते हुए अच्छी तरह मेरे स्कैल्प में मसाज कर रही हूँ। एंड मसाज करनी ही चाहिए जिससे आपकी स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन अच्छी तरह हो ओके। एंड मैं हर संडे इसे अप्लाई करती हूँ। एंड गाइस शैम्पू से मैं वन हार्स तक रखने के बाद शैम्पू से मैं मेरे हेयर को वॉश कर लेती हूँ एंड कंडीशनिंग कर लेती हूँ। मेरे हेयर में मैंने वन ही टाइम गाइस हेयर ड्रायर मैंने इस्तेमाल किया था, लेकिन मेरे हेयर इतने ड्राई हो गए, इतने मुझे हेयर फॉल की प्रॉब्लम हो गई कि मैं बात ही क्या करूँ। लेकिन ये हेयर ऑयल से मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ शेयर कर दिया जाए। सो गाइस मैं कोई भी हेयर ट्रिमर या कलर या ड्रायर इस्तेमाल नहीं करती हूँ, मैं डीआईवाई से ही मेरे हेयर को हेल्दी बना के रखती हूँ। एंड आप मेरे हेयर की लंबाई देख सकते हो गाइस। ट्रस्ट में यदि आपको ganjepan की प्रॉब्लम है तो आपको रीग्रोथ करने में बहुत ही, आपको हेयर को वापस लाने में बहुत ही हेल्प करेगा। एंड आप मेरी हेयर की लंबाई देख सकते हो गाइस। यदि आपको भी लॉन्ग हेयर चाहिए गाइस तो आपको सो आप लंबाई देख सकते हो मेरे हेयर की। ये हेयर ऑयल से ही मेरे हेयर इतने लंबे हुए हैं गाइस। एंड यदि आपको लंबे हेयर चाहिए तो आपको ये ऑयल को वन month तक तो इस्तेमाल करना ही है, फिर आप रिज़ल्ट खुद देखना एंड मुझे कमेंट करना। ओके गाइस, अच्छी तरह मैं मसाज कर लूँगी मेरे स्कैल्प में, मेरे हेयर में। एंड यहाँ पे हेयर के लास्ट में भी आपको हेयर से अच्छी तरह मसाज करनी है यदि आपको लॉन्ग हेयर चाहिए तो गाइस। ट्रस्ट मी, हेयर के लास्ट में आपको मसाज करनी ही करनी है। सो गाइस आपको ये मेरा हॉनेस्ट वाला रिव्यू पसंद आया हो तो प्लीज़ यार वन लाइक तो बनती है। मेरी चैनल को प्लीज़ आगे ऐसे वीडियो देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, मेरे वीडियो को शेयर कर लेना, मेरे वीडियो को शेयर कर देना ओके। एंड इसे अच्छी तरह मेरे हेयर को मैं टाई कर लूँगी एंड क्लचर से मैं इसे इसे क्लचर से मैं बैंड कर लूँगी, क्लचर अप्लाई कर लूँगी ओके। सो यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe and bye bye.